इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Bigflur G Eye Drop is a prescription medicine used to treat bacterial eye infections. यह इन्फेक्शन के कारण होने वाले दर्द, खुजली, बेचैनी, दर्द और जलन से राहत दिलाने में मदद करता है। यह आंखों की लालिमा और सूजन से भी राहत देता है। Bigflur G Eye Drop is to be used only in the affected eye. Doctor द्वारा निर्धारित खुराक और अवधि में इसका इस्तेमाल करें। दवा का उपयोग करने से पहले निर्देश के लिए लेबल को ध्यान से पढ़ें। इस दवा का इस्तेमाल करने से पहले अपने हाथों को धोएं। बहुत अधिक या बहुत कम मात्रा का उपयोग न करें। डॉक्टर द्वारा सलाह के अनुसार या लेबल में निर्देशानुसार सटीक खुराक में इसका इस्तेमाल करें। इस दवा के इस्तेमाल से आंखों में जलन और लगाने के तुरंत बाद असुविधा हो सकती है। ये आमतौर पर अस्थायी होते हैं और समय के साथ ठीक हो जाते हैं। हालांकि अगर वे बने रहते हैं या और बढ़ जाते हैं तो अपने डॉक्टर को सूचित करें। अपने कान, नाक या मुंह के साथ अचानक संपर्क में आने पर इसे तुरंत पानी से धो लें। यदि आपको इस दवा के किसी भी इंग्रेडिएंट से एलर्जी है या यदि आप कोई अन्य दवा ले रहे हैं तो अपने डॉक्टर को बताएं। इस दवा का इस्तेमाल करने के बाद गाड़ी या भारी मशीनरी न चलाएं क्योंकि इससे आंखों की रोशनी धुंधली हो सकती है और गाड़ी चलाने की आपकी क्षमता प्रभावित हो सकती है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।